हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को इस यूट्यूब चैनल में और हम लेकर के आ गए बेहद ही इम्पोर्टेंट रिपोर्ट। तो आइए इस रिपोर्ट के एक एक पॉइंट को देखते हैं और समझते हैं। तो रिपोर्ट यह है कि यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 का आयोजन किया गया, जिसका 140वां संस्करण न्यूयॉर्क में किया गया 13 सितंबर 2020 को। तो आज है 14 सितंबर, तो 13 सितंबर को न्यूयॉर्क में 140वां संस्करण का आयोजन किया गया, जिसमें मेन सिंगल्स का खिताब जीत लिया है किसने, तो ऑस्ट्रिया के हैं डोमिनिक थियम, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं। ये रहे ऑस्ट्रिया के डोमिनिक थियम, जो कि मेन सिंगल का खिताब जीत लिया है। वही वीमेन सिंगल्स की बात करें कि खिताब कौन जीत लिया है, तो जापान की नाओमी ओसाका, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं। तो ये वीमेन सिंगल्स का खिताब जीत लिया है। यहाँ पर हम बात करेंगे Men's Doubles की। इसमें क्रोएशिया के हैं मेट पावियोक, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं, और ब्राजील के हैं ब्रूनो सुरेश, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं। तो इन दोनों ने Men's Doubles का खिताब जीत लिया है। यहाँ पर बात करेंगे महिला डबल्स की, तो महिला डबल्स में जर्मनी की है लॉरा सिगमुंड, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं, और रूस की हैं वेरा जोवोना रेवा, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं। ये रही वेरा जोवोना रेवा, जो कि इन दोनों ने महिला डबल्स का खिताब जीत लिया है। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे कुछ इसी तरह के ट्रेंडिंग करंट अफेयर न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।